तो क्वेश्चन नंबर 603 देखते हैं। इसमें क्या दिया है कि D and E जो है वो मिड पॉइंट है AF and AG का। तो अगर AF and AG का मिड पॉइंट है तो भाई मिड पॉइंट थ्योरम से डी E का वैल्यू जो है वो एफ जी का हाफ होना चाहिए। तो एफ जी कितना हो जाएगा, 2 times D E and D E का डबल मतलब 4.8। फिर बोला है कि F and G जो है मिड पॉइंट है A B and AC का। गजब, अगर A B and AC का मिड पॉइंट हो गया तो फिर एफ जी का वैल्यू होना चाहिए बी सी का हाफ, तो बी सी हो गया आपका 4.8 का डबल 9.6 सेंटीमीटर। सो 9.6 सेंटीमीटर आंसर होगा सी, बी सी ही निकालना था। तो इसमें हमने दो बार मिड पॉइंट थ्योरम यूज किया। एंड मिड पॉइंट थ्योरम क्या है देख लीजिए। मिड पॉइंट थ्योरम बोलता है कि अगर आपने दो साइड्स के मिड पॉइंट ज्वाइन किया ना तो वो थर्ड साइड के पैरेलल होगा, मतलब डी जो है वो पैरेलल होगा बी सी का एंड डी जो है वो बी सी का हाफ भी होगा। समझ गए, ये हो गया मिड पॉइंट थ्योरम। एंड इसका जो कन्वर्स है वो भी काम का चीज है। कन्वर्स क्या बोलता है देख लीजिए। कन्वर्स बोलता है कि मान लीजिए एक ट्रायंगल ए बी सी आपके पास है और एक साइड के मिड पॉइंट से आपने लाइन ड्रॉ किया जो दूसरे साइड के पैरेलल हो, है ना, मतलब A D equal to D B आपको पता है और डी ई जो है वो पैरेलल हो गया बी सी के, तो मेरे भाई ए ई जो है वो ई सी के इक्वल हो जाएगा। समझ गए, A is equal to E C. तो अगर एक साइड के मिड पॉइंट से दूसरे साइड के पैरेलल हमने लाइन ड्रॉ किया तो थर्ड साइड को क्या करता है, बाइसेक्ट करता है। ये है मिड पॉइंट का कन्वर्स एंड बहुत काम का चीज है, याद रखना है। तो फिर आगे बढ़ते हैं नए क्वेश्चन।